हेलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल पतंग बाज आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने पतंगों में स्टाइलिस करने कैसे बांद सकते हैं और नरी करने तो सभी लोग बांदते हैं आज मैं स्टाइलिस करने बांदना सखाऊंगा आपको जैसे कि आपकी महले में पतंग उड़ेगी कोई भी पाएगा तो जान जाए कि आप यही पतंग उड़ा रहे थें आपी की वो पतंग है और स्टाइलिस करने बांदने सोड़ा ये भी होगा कि हाँ अगले बंदे को लगेगा कि हाँ यह पतंग बाज है पतंग बहुत बढ़ तो इस कन्ये के बारे में आज नहीं बताऊंगा आपको इस कन्ये में तो आपको बहुत सी वीडियो मिल जाई ऐसे कन्ये बांदने के लिए आप जों कन्ये बांदने बताएंगे वो थोड़े स्टाइलिस रहेंगे रहेंगे ऐसे ही आपकी पतंग में उड़ाने में कोई फ देखने में आपके पतंग पिल्कुल जो भी पाएगा वो गहेगा आँ भीया पतंग बाज की पतंग है तो वीडियो पर बने लगे तो आपको किस तरह से बांदनी है तो यह हमारे पास दो पतंगे हैं और दो तरीके से आपको हम बताएंगे पतंग के करने बांदना यह पहले है यह पतंग में अलग कर लेते हैं पहले आपको दिखाते हैं तो इसमें हम लोगों करना क्या है यह तो जैसे हम लोग और बांदते इसी तरीके से हमें यहां पर छेथ कर देना है तो यहां पर हमें क्रॉस टाइप के चार छेथ करने हैं यह देख लिए इस तरह से च आप इतनी वीचे छोड़ यहां पर यहां पर यहांपर होता है यहां पर करिए इस जगें पर फिरोम्हतास है हुव Been तो यहां विच्छाय और हम प्रॉब्लम नहीं है अचाहए और प्रॉब्लम नहीं है उसके बाद हम यह थोड़ा सा करने बादने के सटी ले लेते हैं और इसको करते क्या है यहां से हम इसको डबल कर लेते हैं इसको डबल करने के बाद करते हैं इसको प्रॉस में एक सीरे से यहां से अंदर डाल देते हैं और दूसरे प्रॉस वाले सीरे से निकाल लेते हैं उसके बाद यहां पे में गीठा देते हैं उसका एक करना कि है फिर हम जो एक सिरा खाली है वहां पे इसे डाल देंगे कुछ इस तरह से और फिर दूसरे खाली सिरे से निकाल दोगे यह दूसरे खाली सिरे से निकालने के बाद हम फिर एक बीठा दे देखते हैं आप चाये तो इसको डबल के बजाए चौगल भी कर सकते हैं और यहां पिर दो तिन गीठे माल देखे हैं उसके आद यह देखिए हमारे जो कन्ये बंद हैं पीछे क्रॉस में बंद हुआ है यह दिखा देतों आपको यह देखिए है और इसके बाद ठैर गरना हमें नीचे के आप चाये तो इसी तरह से क्रॉस करके बंद सकते हैं और चाये तो विए से क्रॉस ना करिए तो ज्यादा ही दाएगा ऐसे नॉर्मली बंद दीजाए इससे बंद देते हैं जल्दी से कि यह हमारे एक पतंग में इस्टाइलिस करने बंद चुके हैं कि यहां से आप जीशिस आप से तो उड़ाना चाहते हैं डीली रखना चाहते हैं तो पीछे वैसे तो यहां बीचों बीच से थोड़ा सा आगे होना चाहिए जैसे कि ठस्नाव कन्ये पतंग के वाद तने ना हल्किसी डील देने पर नाज जाए ठीक है तो अब मैं आपको दूसरे पतंग की करने दिखाता हूं एक दूसरी स्टाइल में तो यह हमाई दूसरी पतंग है श्री दूसरी 10 गोजे चाहिए इसके यहां पर इस जगहें पर इस जगह पर छेट कर लिए दो यहां पर भी छेट कर लेते हैं और यहां पर भी छेट कर लेते हैं तो यहां पर रखे हैं दो यहां पर रखे हैं और दो यहां पर रखे हैं तो इस तरह से आपको कर लेना है उस्तार करना के हैं आपको इसको तोड़ेना है इसको तोड़ेना है इसके बाद सेंप्ली आपको करना क्या है इसमें यहां पर बाद देना है दो तीक लीटे दे दे रहे कसके टाइट रखेएगा बिल्कुल भी ना रहे वरना आपकी पतंग सही नहीं चलेगी बस तना करेगी जल दिन आचेगी नहीं कि यह पीछे डंडी से बिल्कुल टाइट रहने चाहिए लूज बिल्कुल ना रहे हैं इसके बाद हमें इसको डबल कर लेना है या आप चौपल करना जाहें तो चौपल कर लिजए मैं डबल कर रहा हूं क्योंकि यह जो बड़ी पतंगे होती है इसकी लगभग सारी बहुत सी पतंगों में तीलिया जो होती है बहुत ही गूल होती उपर से इसलिए दोरिया भी करके आप अगर बांगते हैं तो तूपती नहीं है और अगर कोई निकूली होती है चाकु के टाइप की तो वह बड़ी जल्दी तूपती है तो बैतर होगा हलता सब से चाकु से साफ कर दे अपने पर साफ कर दे चप्टी गड़ीजिए जैसे के आपक बांग दिया और दूसरा सिर्थ यहां से इसको भी देवर्ट के बांग देता है अब इसकी प्मक करिएगा वीडियो को क्योंकि इसके आगे और भी मैं आपको बताओंगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा क्योंकि हम आपके लिए ऐसी पतक बाजयों तरिक लेकर आया करते हैं और आते भी रहेंगे आपको पतक लड़ाने से लेकर पतक लड़ाने तक काटने तक और अगर आप मैज भी लड़ाते हैं मैदान में तो मैज जीतने तक सारी जानकरी यहां पर आपको मिलेगी हर तरीका आपको बताया जाएगा यह देखिए करने बांके हमने तयार कर दिने हैं तो यह तो फिलाल थोड़ास है इसको हम आगे गीठा देखें थोड़ा पतन को सही कर देखते हैं कि अगे यह और देना पड़े हमें थोड़ा थक्ठास करने हो गया है कि अब यह हमाएं पतन के कंदे बन के तैयार हैं और यह देखिए इस तरह से कंदे बनेंगे और पीछ है इस तरह से दिखेंगे तो तो पुबिर करता हूं यह पतंग बहुत अच्छी है इस पर काम बहुत बढ़िया हुआ है यहीं लगनाव की बनीवी पतंग है और बहुत ही अच्छी बता है एक दम बिल्कुल साफ चलेगी इसकी बिल्कुल धनुज जैसे तीर के जैसे स्थीक है तो इसको मेरे घ्याद है जब चेक भी करने की ज़रूत नहीं है बस पार कर देना है लेकिन फिर हम चेक कर लेंगे जब जोड़ाएंगे तो इसी के साथ हम यह वीडियो को खतम करते हैं और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजेगा हम आपके लिए असी बढ़िया पतंगाजों की ट्रिक्स एंड टिप्स लेके आया करते हैं और मिलते हैं एक लिए वीडियो में तब तक क्लिए गुड़बाए झाल